संजीव एक दर्जी था, वे घर में ही कपड़े सिलता और गरिमा उनमें हाथ के काम निप्टा देती थी अपने परिवार की जिम्मेदारियों से दबे हुए वो कभी अपने बारे में सोच ही नहीं पाए उनकी बेटी नित्या साथवी कक्षा में पढ़ती थी लेकिन आगे की पढ़ाई का खर्च उठाना उनके वश्की बात नहीं थी संजीव बोला गरिमा बस आठवी ही बात है, ज्यादा पढ़ेगी तो लड़का भी तो अच्छा चाहिए होगा ना ज्यादा पढ़ा लिखा लड़का मतलब ज्यादा दहेज तो गरिमा ने कहा, तो क्या आठवी पढ़ा कर घर में बिठा लोगे डर लगता है, दरसी हूँ दहिज कहां से दूँगा अभी पिछले साल तक तो बेहनों की शादियों के लिए कमाया है और आज अपनी ही बेटी के लिए मेरे पास कुछ नहीं है चिंता मत करो, जैसा उसकी किस्मत में होगा वैसा ही होगा निद्या की आठवी पास हो गई, आगे पढ़ने की ख्वाइश उसके मन में ही रह गई अब क्या था, बस पूरे दिन घर में चूला चौका ही संभालना था गर्मा भूली, बेटी अब कुछ सिलाई कड़ाई सीख ले, अच्छे बुरे समय में तेरे काम आएगी तो निद्या ने कहा, माँ पढ़ाई काम आती वो तो आपने करने नहीं दी, सिलाई कड़ाई मेरे क्या काम आएगी गरिवा ने कहा आएगी बेटी वह तो हमेशा काम आएगी कोई भी सीखा हुआ काम बेकार नहीं जाता और माबाप की मजबूरी भी समझ नित्या उनके पास इतना पैसा नहीं है सिर्फ सिलाई से वो कितना कमा सकते हैं नित्या वहां से मुह बना कर चली गई दिन बीठते गए और वह समय भी आया जब एक दिन नित्या की शादी कमल से हो गई और वह ससुराल चली गई नित्या ने कमल से पूछा क्या बात है कमल तुम्हारे घर में हमारे स्वागत के लिए कोई नहीं है अरे जब कोई है ही नहीं तो कैसे होगा क्या तुम नहीं जानती कि मैं अकेला हूँ मेरे पिता जी मेरी मा के खून के जर्म में जिल में बंद है तो नित्या ने कहा क्या मैंने सुना था एकलौते बेटे हो लेकिन कोई भी नहीं है ये नहीं जानती थी कमल बूला अच्छा अंदर आजाओ, तुम्हें अपना स्वागत खुदी करना पड़ेगा नित्या की शादी किसी ने एकलौता बेटा बना कर कमल से करा दी घर में चारों तरफ सामान बिखरा था जैसे यहां बरसों से कोई रहता ही ना हो नित्या भूली यह सारा घर आस्तिवेस्ट पड़ा हुआ है है, कितनी गंदगी है तो कमल ने कहा अब तुम आ गई हो ना, अब अपना घर अपने हिसाब से सजा लो कुछ दिन बात पता चला कि वह घर भी किराय का था और हद तो तब हुई जब एक दिन कमल शरापी कर आया नित्या एकदम से तूट गई और बोली मेरी जिन्दगी के साथ तुमने इतना बड़ा खिलवार क्यों किया तुम अकेले हो, चराप भी बीते हो यह घर भी किराय का है फिर तुम्हारे पास है क्या कमल कमल की सच्चाई खुल चुकी थी अवे रोज शराप पी कर नित्या के साथ मार पीट करता नित्या ने एक बेटी को जन्म दिया जिसका नाम खुशी रखा बहुत समय बाद वह अपने माई के गई और गरिमा के गले लग कर खुब रोई गरिमा बोली इतना क्यूं रो रही है हमें बता तो सही कि क्या हुआ तो नित्या ने दुखी होकर कहा मा, कमल धो के बास है उसके पिता खुनी है अपनी ही पत्नी का खुन करके वो जेल में है और जिस घर में वो रहता है न वो किराय का है मा वो शराब भी पीता है और मुझे मारता भी है संजीव हैरानी से बोला क्या, हमारे साथ इतना बड़ा धोखा तो गरिमा ने कहा शान्त रह नित्या अब वो जैसा है, तेरा पती है अब एक बेटी है, इसके बारे में सोच शायद तेरे भागे में ऐसा ही लिखा था अपनी मा की बाते सुनकर नित्या बहुत निराश हुई और वापस कमल के पास आ गई नित्या बोली सुनो, मुझे कुछ पैसे चाहिए खुशी के पास सर्दियों के कपड़े नहीं है तो कमल ने कहा अरे मैंने तेरा ये तेरी बेटी का ठेका नहीं दे रखा नहीं है मेरे पास पैसे, समझी धन में मरती है तो मरने दे वे हमारी बेटी है कमल तुम ऐसे कैसे बोल सकते हो चुप कर आराम से रहना है तो रह वरना निकल जाए यहां से नित्या रोने लगी और अपनी मा की बाते याद करने लगी मा हमेशा कहती थी कि सिलाई कढ़ाई सीख ले तेरे अच्छे बुरे वक्त में काम आएगी उसे याद आया मेरे पास जो स्वेटर है उसमें से खुशी के लिए ड्रेस बना देती हूँ हाँ, मेरा क्या मैं तो बिना स्वेटर के भी रह लूँगी उसने जल्दी से सिलाई मशीन निकाली और अपनी स्वेटर काट कर खुशी की सर्दियों की एक बहुत सुन्दर ड्रेस सिल कर पहना दी मकान मालिक की लड़की राधिका बोली भाबी, ड्रेस तो बहुत सुन्दर है कितने में खरी दी? नित्या बोली दीदी, मैंने ये खरीदी नहीं है खुँद सिली है सच में, विश्वास ही नहीं हो रहा कि ये आपने सिली है आपने ऐसी सिलाई कहां से सीखी? कहीं से नहीं दर्जी की बेटी हूँ इसलिए पिताजी को सिलते देख कर सीख गई क्या आप मेरी बेटी के लिए भी सिल दोगी? मैं आपको पैसे दूँगी, हाँ हाँ, मैं सिल दूँगी नित्या को अब एक काम मिल गया वे आस पास के कपड़े सिलने लगी कमल भूला अरे वाँ, तू तो घर बेठे कमाई करने लगी है लादे, कितने पैसे हैं तेरे पास? तो नित्या ने कहा मेरे पास पैसे नहीं है देती है ये नहीं? नहीं दूँगी कमल ने उसके बाल खीचते हुए कहा नहीं है, तो उठा ये मशीन और निकल यहां से नित्या ने आसू पोचते हुए कहा ठीक है, जाती हूँ, आज के बाद मेरा तुम्हारा कोई रिष्टा नहीं नित्या अपनी मशीन और कुछ कपड़े लेकर खुशी के साथ घर से निकल गई और सोचने लगी ए भगवान, कहां जाओ पिता जी के पास जाओ तो उन पर बोज बन कर रहूंगी क्यों न किराय पर ही एक छोटा सा कमरा ले लूँ वहाँ भी तो किराय पर ही रहती थी लेकिन किराया देने के लिए पैसे कहां से आएंगे अरे, मैं ये कैसे भूल गई कि मैं एक दर्जी की बेटी हूँ मेरे पास सिलाई मशीन है मैं कपड़े सिला करूँगी, हाँ काश, मा और पिता जी ने मुझे और पढ़ाया होता तो कहीं नौकरी कर लेती मगर मैं अब सिलाई से ही अपना काम शुरू करूँगी, हाँ नित्या ने एक छोटा सा कमरा किराय पर ले लिया वह मकान मालकिन से बोली दीदी, अभी मेरे पास किराय के पैसे नहीं है मैं, मैंना बहुत अच्छी सिलाई करती हूँ आपको अपने जो भी कपड़े सिल्वाने हो, मैं सिल दूँगी आस परोस में भी बता देना, कम पैसों में सिल दूँगी, हाँ मकान मालकिन ने कहा कोई बात नहीं, मेरे पास सिल्वाने के लिए कुछ कपड़े रखे हैं इन्हें सिल देना, तुम इतने पैसे किराय में कम कर देना नित्या ने उसके कपड़े सिले, मकान मालकिन बहुत खुश हुई और बोली अरे वाह, तुम तो बहुत अच्छी सिलाई करती हो क्या तुम मेरी बेटी को अपने जैसी सिलाई सिखा दोगी जरूर दीदी, बलकि मैं तो कहती हूँ कि आपके पडोस में जितनी भी लड़किया हैं, मैं सब को सिलाई सिखा दूगी नित्या के पास सिलाई के लिए बहुत सारे कपड़े आने लगे वे दिन रात सिलाई करती रहती जब काम ज्यादा होता, तो खुशी को उसकी नानी के पास छोड़ाती और अब तो उसके पास काफी सारी लड़कियां सिलाई सीखने भी आने लगी कुछ दिनों बात पता चला कि कमल ने किसी और से शादी कर ली है सुनकर नित्या को दुख तो हुआ लेकिन सुकून भी मिला कि एक ऐसा इनसान जिसने अपनी बच्ची की भी परवा नहीं की वे खुद ही उससे हमेशा के लिए दूर हो गया नित्या ने हिम्मत नहीं आरी वे दिन रात अपने काम में डूबी रही अब इतना बड़ा काम किराय के घर में बहुत मुश्किल होता जा रहा था इसलिए उसने अपने लिए एक घर खरीदा और उसमें एक बुटीक खोली चार साल बीट गए अब उसका एक बहुत बड़ा सिलाई सेंटर भी था जिसमें बहुत सारी लड़कियां सिलाई सीखने आती थी नित्या बोली मा पिताजी देखो आज मैं अपने पैरो पर खड़ी हो गई हूँ आज मेरे पास सब कुछ है अब मैं खुशी को सारी खुशियां दे सकती हूँ उसे बड़े स्कूल में पढ़ाऊंगी ताकि कम पढ़ने के कारण उसे मेरी तरह संखर्शना करना पड़े तो संजीव ने कहा बेटी तुने अपने पिता का नाम रोशन किया है कि एक दर्जी की बेटी आज अपने भरण पोशन के लिए किसी पुरुश की महताज नहीं है नित्या बोली पिता जी ये सम मैंने आप से ही तो सीखा था अगर आप दर्जी ना होते तो मैं कहां से सीखती मुझे आप पर गर्व है कि आप दर्जी हो और मुझे भी तुझ पर गर्व है कि तु मेरी बेटी है